तो इस वीडियो में आप लोगों के साथ एक टूल शेयर करना है और उसका नाम है Microsoft Clarity और बेसिकली ये एक session recordings टूल है साथ ही साथ heat maps और जो बाकी website की insights होती है जो आपके visitors आते हैं वो आपको मालूम पड़ जाता है कि क्या क्या हो रहा है अब देखें ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि बहुत सारे लोगों को अब तक यही नहीं पता कि जो visitors आते हैं website पे वो कर के आ रहे हैं ठीक है Google Analytics आपको एक हद तक सारी चीज़े दिखाता है आपको मालूम पर जाए कि आपकी website पे जो visitor आ रहा है वो क्या करके गिया है तो उसकी जो recording होती है वो Microsoft Clarity आपको दिखाता है कि visitor ने क्या किया किन-किन जगाओं पर active था कहां पर click किये उसने ताकि आपको बहतर आप अपनी website को अनलाइस कर सकें साथ ही साथ आप अपने visitors को भी understand कर सकें कि visitors क्या आपकी website में interest लेते हैं या नहीं और किन चीज़ों में ज़्यादे इंटरस्ट ले रहे Microsoft Clarity free to use है और अगर आपने Bing Webmaster Tools को डाला हुआ है अपनी website में मैंने इसके ओपर वीडियो भी बनाई वी है तो नीचे आपके पास Microsoft Clarity का option आता है अब क्योंके मैंने अपनी website already add की हुई है clarity के अंदर तो यहाँ मेरे पास लिखा रहा है your site is added to clarity अगर आप में नहीं की होगी तो यहाँ पे एक option आता है add your website to clarity उसके बाद आपको एक code डालना होता है website में जो के ऐसा लगता है या तो आप वेब मास्टर टूल्स से भी कर सकते हैं यह चीज या आप clarity.microsoft.com पे आके और sign up करके उसके साथ भी install कर सकते हैं यह आपकी मर्जी है लेकिन अगर आपने वेब मास्टर टूल्स डालके रहा है तो ज्यादा अच्छा रहेगा जैसे आप क्लिक करेंगे जैसा कि मैंने कहा कि आपके पास option आएगा उसके बाद जो code होगा वो code आप अपने wordpress की site के अंदर या तो अगर आप theme editor के थ्रू डालना चाहिए तो उसके थ्रू डाल सकते है code या अगर आपने कोई plugin install किया है जिस तरह मैंने code snippets के नाम से plugin है उसे install किया है तो header और footer मैं direct यहीं से डाल सकता हूं मुझे theme editor पर जाने की need नहीं पड़ती है तो मैंने जो code मिला वो डाल दिया यहां पर ठीक है और यह वो code है बाकी दूसरे codes है तो यह codes है और यह code है इसे डालने के बाद कुछ minutes के बाद आपकी website clarity के अंदर show हो जाएगी और ऐसा dashboard आपके पास आ जाएगा अब जिस दिन से आप Microsoft clarity के install करेंगा उसी दिन से फिर आपका data clarity record करना शुरू कर देगा sessions और heat maps वगेरा और अब जो dashboard ऐसे आएगा तो आपके पास दो तीन options होंगे पहला जो के dashboard second recordings third heat maps recordings और heat maps के अंदर जिस तरह के मैंने कहा के आपको मालूम पड़ेगा के visitor की जो recordings होती है मतलब वो क्या करके गया उसके अब replay कर सकते हैं कि वहां visitor ने क्या किया और इसके इलावा live view भी होता है देखें यह जो two live users आ रहें तो यह देखें यह मैं ही यहां पर बैठा हुआ हूँ फिलान अब जो भी visitor करेगा website पर आके ठीक है जैसे मैं यह scroll कर रहा हूँ यहां पर website पर उसके बाद मैं navigation bar को देख रहा हूँ फिर मैंने home पर click कर दिया तो clarity के अंदर भी यही चीज़ आपको exactly नजर आएगी कि visitor कहां पर गया है उसने क्या क्या किया है जैसे मैं यहां पर आया और यह जो मैंने scroll किया है तो थोड़ा सा delay होगा लेकिन आपको नजर पर आ जाएगा कि visitor आपकी website पर क्या आगा रहा है तो यहां पर भी यही चीज़ clarity ने record कर दी तो यह तो एक फाइदा है इसका कि आप किस तरीके से sessions record कर सकते हैं अच्छा यह क्योंकि इसलिए यह अभी blurred आ रहा है क्योंकि मैं खुदी यह session record कर रहा हूं और मैं खुदी live बैटा हूं तो अगर मैं अगर यह इस तरह खोल के रखूंगा तो यह चीज़ वहाँ पर भी show होगी लेकिन क्योंकि अभी मैं ही आपको दिखा रहा हूं तो मैं इसलिए यह चीज़ को जो यह blurred है इसको मैं unblurred नहीं कर सकता क्योंकि जो visitor आएगा जब वो website पर बैठा होगा उसके पास screen ऐसी आएगी और आपके पास भी ऐसी ही screen आएगी यह blurred नहीं होगा लेकिन यह क्योंकि मैं हूँ और यह screen यह वाली टैप खुली नहीं है इस वज़े से blurred है तो एक तो फायदा यह है कि जो भी website पर आपका बंदा कर रहा होगा वह आपको live नजर आएगा secondly इसके अंदर एक और क्या चीज कर सकते हैं आप के जो visitors आपके आते हैं तो उनकी recordings आपकी बन जाती है ठीक है recordings बनती है और उसके बाद आप देख सकते हैं जैसे सारी recordings नजर आ रही हैं को तो यह जितने सेशन वेबसाइट पर आये जो भी visitor आया उन सब की recordings मेरे पास आता है अब जैसे यह एक विजर्टर ने जो ऑस्ट्रेलिया से आया था अब 12 मिनिट्स का सेशन है तो मैं प्ले करके देख सकता हूं के विजर्टर ने किया किया वेबसाइट पर जैसे आप देख रहें यह प अगर आप क्लिक पे इस वाले टैप पे क्लिक करेंगे तो यह भी आपको मालूम पड़ेगा कि visitor ने कहां कहां पे क्लिक किये तो यह मालूम पड़ेगा कि visitor ने कितनी जगाव पे स्क्रोल किया यह भी एक तरीके का heat map है जो red area है यह सबसे जाद एक्टिफ था red के बाद पिर आइस्ते जो green और dark green light green फिर blue पे जाता है तो blue सबसे ज़्यादा आपकी website का inactive area होता है जो के visitor ने देखा नहीं था ठीक है वो मैं आपको दिखाऊंगा भी तो क्योंकि green पे आ रहा है तो पूरी website ही इस visitor ने स्क्रोल की इसी तरीके से जो भी website पे आपका बंदा आएगा उन जो pages है उन जो भी website के आपके pages पर जो traffic आया उस पर क्या हो रहा था जैसे समझे के अगर मैं home page पे देखूं और मैं view heat map कर दूँ तो view heat map करने के बाद मुझे अब यहां पर यह मालूम पड़ेगा कि website अब देखें तीन चार options होते हैं आपके पास कि आप देखें हैं यह heat map पे एक तरीके का यहां पे clicks हुए और एक click इस पे हुआ फिर यहां पे images के यहां पे clicks हुए तो यह आपको इस तरीके से click से मालूम पड़ सकता है स्क्रोल पर जब आप click करेंगे यहां पे स्क्रोल के बाद यह आप नीचे देखें मोस्ट पॉपिलर और लीस पॉपिलर जो औरेंज सेक्शन है आपका वह सबसे ज्यादा पॉपिलर सेक्शन होगा website का यहां पे स्क्रोल मतलब चूंकि जाहर सी बात है page खुलेगा तो वह सबसे लीस पॉपिलर एरिया है मतलब यहां पर कोई activity हुई नहीं इस वजह से सबसे लीस पॉपिलर एरिया है website का फुटर सेक्शन हमेशा लीस पॉपिलर ही होता है अलसे नंडल के कोई बहुत ही बड़ी website हो आपकी उसमें फिर चांसे कम हो जाते हैं कि आपके चांसे उसम और पर भी अच्छा इसके इलावा हीट मैप्स वगरा चब आप यह देख लेंगे तो कैश बोर्ड के अंदर आपके पास बहुत सारे अलग-अलग options आएंगे जिसके अंदर आपको बता यूनीक users कितने आया website पे और यह चीज़े analytics के अंदर भी हो सकती है लेकिन अगर यूटीम टाइग्स करते हैं पेर advertisements के लिए चलाने के लिए एड्स रंक करने के लिए तो यहां पर आपको शो हो जाएगा ब्राउजर और डिवाइसे ऑपरेटिंग सिस्टम्स कांट्रीज बाकी परफॉर्मेंस ओवर्व्यू जिस तरह गूगल का जो आप पेज स्पीड पर जाके देखते हैं वैसे ही बिंग का भी परफॉर्मेंस गोल होता है तो एक तरीके से आपको थोड़ा आइडिया मिल जाएगा कि आपकी website की जो strength है in terms of the performance वो क्या है और वो अच्छी परफॉर्म कर भी रही है या नहीं most popular pages क्या आपकी website के popular pages कौन कौन से यह चीज़े आपको नजर आएगी इसमें आप बहुत सारी चीज़े कर सकते हैं जिस तरह मैंने कहा recordings हो या heat maps हो आपको कम से कम यह मालूम पड़े के website क्लिक्स कहा हो रहे हैं और कौन-कौन से areas website के active थे यह चीज़ें बहुत जरूरी आपके लिए देखना के जब आप heat maps में जाएंगे तो कहां पर क्लिक हुए जैसे यह एक recent post है तो जायर सी बात यहां क्लिक ज्यादा होंगे इसी तरहीके से आप भी clarity के इस सारी चीज़ें देख सकते हैं इसके अलावा I think सारी चीज़ें हो गई इसके इंदर cover अच्छा active time spent or scroll depth वगेरा pages per session website पर जो बंदा रहा है कितने pages on average आपकी website पर जाके देखता है scroll depth अगर आपकी website के pages बढ़े हैं तो कितने percent तक scroll कर रहा है बना जैसे यह यहां तक अगर जाओगा तो मैं 100% होगा on average 64% की scroll depth है तो most likely जो visitors होंगे वो यहां तक जा रहे होंगे active time spent आपकी website पर कितनी inactive time जो होता है एक जैसे यह किसी visitor ने यह window आपकी खोली भी यह tab लेकिन वो किसी और website पर भी गया वह तो वह inactive होगी आपकी website पर active time spent का मतलब यह कि visitor ने website को खोला है आपकी और वह actively website पर कुछ ना कुछ कर रहा है तो आपको यह चीज़ भी clarity से मालूम पड़ जाती है कि website पर क्या हो रहा है या क्या visitor करके गया है यह सारी चीज़ें आप कर सकते हैं और अगर आपको कुछ फिल्टर करना हो तो फिल्टर के अंदर भी बहुत सारे option है कि आज कितने आपके क्या हुआ website पर कौन कौन से आया था बंदा तो यह चीज़ भी आप बिंग के अंदर clarity के अंदर कर सकते हैं यह काफी आपको ज्यादा help करेगा कि आप अपनी website को बहतर understand कर सके हैं कि website पर हो क्या रहा है अगर आपने website बनाईए और अगर आप session recordings या heat maps बगर नहीं देख रहे तो आप कभी भी अपनी website को judge नहीं कर पाएंगे वह इसलिए क्योंकि आपको मालूम ही नहीं पड़ेगा कि website पर जो visitor आया उसने क्या किया हो सकता है कि कोई आपकी website मे इसी highlight हो मतलब ऐसा कुछ important आपने चीज डाल दियो जिसमें visitors बहुत जाता attract हो रहे हो या कोई ऐसी चीज हो जिससे visitor distract हो रहा हो तो आपको ये भी at least मालूम पर सके कि हो क्या रहा है recording से या heat map से तो ये सारी चीज़े आप करेंगे तो आपको बहतर idea हो सकेगा और आप फिर म master tools आ लग हो तो यहां से भी आ कि आप इस्टॉल कर सकते हैं